क्या आप लोग जानते हैं कि जो Nagaland है which is the easternmost state of India, वो एक टाइम पर Assam का पार्ट था। जी हाँ, जो उसका एडमिनिस्ट्रेशन था उसे एक एक्सक्लूडेड area की तरह किया जाता था। इसका मतलब ये है कि वो बहुत टाइम तक जो British India है उनका पार्ट नहीं था, उनसे उतना कनेक्टेड नहीं था ड्यूरिंग the colonial period. लेकिन धीरे धीरे जो Nagas हैं which is a group of tribes जिनका अपना कल्चर है, ट्रेडिशन है, वो धीरे धीरे जो है अपनी identity चाहते थे, पॉलिटिकल एस्पिरेशंस चाहते थे ड्यूरिंग the British period. और इसीलिए 1918 के अंदर एक नागा क्लब जो है बनाया गया और उसने अपना मेमोरेंडम जो है सबमिट किया to the Simon Commission in 1929, जिसके अंदर उन्होंने एक्सप्रेस किया उनका डिज़ायर कि वो अकेले रहना चाहते हैं और British India से इंटीग्रेट नहीं होना चाहते। तो ये तो बात हो गई Pre-Independence Period की कि उस टाइम पे जो Nagaland है उसका क्या स्टेटस था और कौन वो लोग थे जो कि नागा इंडिपेंडेंस के लिए जो है लड़ रहे थे। अगर हम पोस्ट इंडिपेंडेंस की बात करें कि उस टाइम पर क्या हुआ, तो उस टाइम पर 1946 के अंदर एक नागा नेशनल काउंसिल जो है वो फॉर्म की गई, जिसे कौन लीड कर रहे थे, अंगामी जापू फिजो। ये जो है सेंट्रल फिगर बन गए थे in the Naga independence movement. और जो ये नागा नेशनल काउंसिल है उन्होंने डिक्लेयर किया था Nagas को इंडिपेंडेंट ऑन 14 अगस्त 1947, यानी India से एक दिन पहले जो Nagas हैं उन्हें इंडिपेंडेंस मिल गई थी। लेकिन इसके बाद जब India को इंडिपेंडेंस मिली तो जो Indian government थी उन्होंने मना कर दिया था कि वो जो Nagas की इंडिपेंडेंस है उसे रिकग्नाइज़ नहीं करते, और इसी वजह से काफ़ी armed insurgency और conflict देखने को मिली। और इसी वजह से जो ये नागा नेशनल काउंसिल है उन्होंने अपने आर्म्ड विंग के ज़रिए एक नागा फेडरल आर्मी जो है वो बनाई, जो कि क्या करती थी, गुरिल्ला वॉरफेयर जो है करती थी, गुरिल्ला वॉर लड़ती थी against the Indian forces. But काफ़ी समय तक जब ये वॉर चलती रही, ये conflict चलती रही, तो a group of Naga leaders उन्होंने क्या किया, एक नागा पीपल्स कन्वेंशन जो है वो बनाया, जिसमें वो पीसफुल रिजोल्यूशन चाहते थे। तो अब इसके लिए क्या किया, ये जो Nagas पीपल कन्वेंशन है उन्होंने नेगोशिएट किया Indian government के साथ, जिसकी वजह से एक 16 पॉइंट अग्रीमेंट जो है वो बना इन 1960, जिसके अंदर ये कहा गया था कि एक सेपरेट स्टेट होगा Nagaland within the Indian Union. इसके अलावा स्पेशल प्रोटेक्शन प्रोवाइड किया जाएगा for Naga customary laws and land ownership. और तो और जो त्युनसांग area है उसके लिए एक रीजनल काउंसिल स्टैब्लिश की जाएगी। तो ऐसे और भी बहुत सारे पॉइंट्स थे, ये मेन पॉइंट्स थे।
तो इस तरीके से इस 16 पॉइंट अग्रीमेंट के बाद ही जो है इंडियन पार्लियामेंट ने पास किया the state of Nagaland act 1962 और फाइनली फर्स्ट दिसंबर 1963 को जो Nagaland है it officially became the sixteen state of India. और इसके जो पहले चीफ मिनिस्टर थे वो थे पी शिलू ओ, जो कि Nagaland के फर्स्ट चीफ मिनिस्टर बने in 1963 and remained in the office for next two years. But ऐसा नहीं था कि इसके बाद जो है Nagaland में शांति हो गई, नहीं, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी काफ़ी टाइम तक चलती रही। काफ़ी समय तक जो है कोई भी जो चीफ मिनिस्टर बनता था, गवर्नमेंट फॉर्म की जाती थी, तो वो पूरा टेन्योर कंप्लीट नहीं कर पाती थी, कुछ डेज़ के लिए, कुछ मंथ्स के लिए, कुछ एक दो सालों के लिए। बट उसके बाद एक लीडर आए जिन्होंने बहुत हद तक जो है Nagaland के लिए काम किया, उस वहाँ जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी थी उसे कम की, और वो थे S.C. Jamir. जी हाँ, S.C. Jamir जो है वो कुछ पीस, कुछ स्टेबिलिटी Nagaland के अंदर ले आए। वो चीफ मिनिस्टर थे Nagaland के जस्ट बिफोर नेफ्यू रियो, जो कि अभी भी वहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। तो जो S.C. Jamir है, he was the chief minister of Nagaland for ten years from 1993 to 2003। उससे पहले भी वो दो बार पावर में आए, that is from 1980 to 1981 and then again in 1993 to 1998। तो जो S.C. Jamir थे, जो कांग्रेस के थे, वो Nagaland के जब चीफ मिनिस्टर बने तो उन्होंने काफ़ी सारे जो है पीस इनिशिएटिव्स लिए which were aimed at resolving the long standing insurgency issues, और उन्होंने कोशिश की कि कैसे स्टेट में जो है स्टेबिलिटी लाई जा सके। और यही नहीं, जो सिक्सटीन पॉइंट अग्रीमेंट है जो कि इतना क्रूशियल है, जिसकी वजह से जो Nagaland है वो India का पार्ट बना, S.C. Jamir was one of the signatories और उन्होंने बहुत क्रूशियल रोल निभाया है इसके अंदर। तो इस तरीके से S.C. Jamir बहुत पहले से काम कर रहे थे और जब वो चीफ मिनिस्टर बने तब भी उन्होंने ऐसे बहुत से काम किए जिसने Nagaland को काफ़ी डेवलप किया, काफ़ी स्टेबल किया। अगर मैं पीस इनिशिएटिव्स की बात करूं तो उन्होंने बहुत ही क्रूशियल रोल प्ले किया था in initiating a dialogue between the government of India and various Naga insurgent groups including the National Socialist Council of Nagalim. तो उनके इन्हीं एफर्ट्स की वजह से वो क्या कर पाए, जो इंसर्जेंट ग्रुप्स हैं और जो गवर्नमेंट ऑफ India है उनकी आपस में बात करा पाए कि वो एक बार आपस में बात करें और कुछ पीस ला सकें, कुछ रिकन्सिलिएशन कर सकें, कुछ नेगोशिएशन कर सकें। इसके अलावा अगर हम सीज़ फायर अग्रीमेंट्स की बात करें तो जामिर के टेन्योर के दौरान जो है काफ़ी स्टेप्स लिए गए थे कि एक सीज़ फायर अग्रीमेंट जो है इस्टेब्लिश किया जाए with factions of the N S C N.
तो जो सबसे ज़्यादा नोटेबल सीज़ फायर अग्रीमेंट है वो 1997 के अंदर साइन हुआ था with the N S C and I M, जो कि माना जाता है कि एक बहुत ही क्रिटिकल स्टेप था towards reducing violence and creating a conducive environment for dialogue. तो इस तरीके से जो है वायलेंस को रिड्यूस किया जा रहा था Nagaland में। इसके अलावा जो गवर्नमेंट है, जो जामिर की गवर्नमेंट है, उन्होंने काफ़ी काम किया to ensure the extension and monitoring of the ceasefire agreements. जो सीज़ फायर अग्रीमेंट्स हुए हैं उन पे ढंग से काम हो रहा है या नहीं। जो गवर्नमेंट है वो ये देख रही थी कि there should be a open line of communication. तो जो इंसर्जेंट लीडर्स हैं वो अपनी टर्म्स रखते थे, अपनी बात करते थे, जिसकी वजह से जो आर्म्ड कन्फ्रंटेशन है वो काफ़ी कम हो गया। इसके अलावा जो तीसरी चीज़ जिस पर उन्होंने ध्यान दिया था वो था इंगेजमेंट विद सिविल सोसाइटी। तो जामिर ने समझा कि कितना इम्पॉर्टेंट है to involve civil society organisations, tribal bodies and church groups in the peace process. तो इन सब इन्फ्लुएंशियल एंटिटीज़ को एंगेज करके वो क्या चाहते थे, वो एक ब्रॉडर कंसेंसस जो है बनाना चाहते थे, बिल्ड करना चाहते थे, ताकि पीस जो है लाया जा सके, रिकन्सिलिएशन किया जा सके Nagaland में। और ये जो इनिशिएटिव्स उन्होंने लिए थे, they were taken to garner public support for the peace process. और ये कैसे वो करते थे, कैसे ये सपोर्ट वो लाते थे पब्लिक का, through awareness campaigns and community meetings. तो वो क्या करते थे, अपनी इन मीटिंग्स के अंदर एम्फेसाइज करते थे कि पीस लाना कितना ज़रूरी है, कितना हेल्पफुल है हमारे स्टेट के लिए। तो इससे क्या होती थी, पब्लिक अवेयर होती थी, और जब पूरा ग्रुप जो है इस माइंडसेट का होगा कि पीस होना चाहिए, वायलेंस नहीं होना चाहिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा शांति वो Nagaland के अंदर ला पाए। तो इस तरीके से एक लेवल तक उन्होंने Nagaland को पहुंचा दिया कि कम से कम उतना लड़ाई झगड़ा नहीं हो रहा है जितना जस्ट जब इंडिपेंडेंस मिली थी तब स्टार्ट हुआ। इसके अलावा अगर हम Economic Development की बात करें तो जो जामिर है उन्होंने समझा कि जो Economic Development है वो कितना ज़रूरी है फॉर पीस। तो इसीलिए जामिर का जो एडमिनिस्ट्रेशन था उसका फोकस था on implementing various development projects in conflict affected areas. तो इससे क्या हुआ, वहाँ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इम्प्रूव किया गया, एजुकेशन, हेल्थ केयर। तो ये देखा गया कि अगर ये सब कुछ अच्छा होगा, सब कुछ बढ़िया होगा, तो अपने आप लोग जो है नहीं लड़ेंगे, इतना अनरेस्ट नहीं होगा। Because at the end of the day सबको एक अच्छी लाइफ जीनी है प्रॉपर एमिनिटीज़ के साथ, और अगर वो एमिनिटीज़ उन्हें प्रोवाइड की जाएगी तो वो लोग आपस में नहीं लड़ेंगे। तो इस वजह से जामिर ने जो Economic Development है उस पर बहुत ध्यान दिया, स्पेशली उन एरियाज़ के अंदर जहाँ पर जो है इतनी प्रॉब्लम चल रही थी, इतना झगड़ा चलता था, वहाँ पर उन्होंने सबसे ज़्यादा जो है डेवलपमेंट करने की कोशिश की ताकि जो अनरेस्ट है वो कम हो सके। इसके अलावा उन्होंने काफ़ी सारे प्रोग्राम्स चालू किए जिसका एम था कि एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो सके।
जी हाँ, जो यूथ है उन्हें एम्प्लॉयमेंट मिल सके, रोजगार मिल सके। तो इसीलिए काफ़ी सारी चीज़ें जो है इंट्रोड्यूस की गई जिनका एम था to divert the youth from joining insurgent groups. तो उनका एम था कि इन्हें काम दो, इन्हें एम्प्लॉयमेंट दो, ताकि वो इन ग्रुप्स को ज्वाइन ना करें बल्कि जो मेन स्ट्रीम इकोनॉमी है उससे इंटीग्रेट हों। इसके अलावा जो जामीर हैं वो पर्सनली एंगेज करते थे with the leaders of various Naga insurgent factions, क्योंकि जो जामीर हैं वो डिमॉन्स्ट्रेट करते थे कि वो उनकी जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जिनके जो भी इश्यूज़ हैं उसे सुनना चाहते हैं। उनके साथ वो डिस्कस करते थे the potential political solutions to that problem, और इसी से जो है जामीर जो है उनका ट्रस्ट जीत पाए और ओपन अप कर पाए चैनल्स फॉर नेगोशिएशन। और यही नहीं, जो जामीर हैं वो नेशनल लेवल तक नागा इश्यूज़ को लेके गए। वो एडवोकेट करते थे कि जो Nagas हैं उनके इश्यूज़ को समझा जाए, उनके जो भी प्रॉब्लम्स हैं उसे रिजॉल्व किया जाए, जिसकी वजह से ज़्यादा पॉलिटिकल अटेंशन जो है उन्हें मिला और सपोर्ट मिला कि जो भी चैलेंजेस Nagaland फेस कर रहा है उसे रिजॉल्व किया जाए। सो, इस तरीके से जो जामीर हैं वो शुरू से उन्होंने काम किया, रूट कॉज समझा। सबसे पहले ये समझा प्रॉब्लम क्या है, जो इंसर्जेंट्स हैं उनकी प्रॉब्लम क्या है, उनके इश्यूज़ क्या हैं, वहाँ पर पीस लाने की कोशिश की, डेवलपमेंट करने की कोशिश की, ना सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बल्कि Economic Development, क्योंकि उन्हें समझ में आया कि ये सब आपस में क्यों लड़ रहे हैं, किस वजह से लड़ रहे हैं, इन सबको जो है एक अच्छी लाइफ चाहिए, वो कैसे मिलेगा जब बेसिक एम्यूनिटीज़ उनके पास होगी, एम्प्लॉयमेंट उनके पास होगा, उनकी जो प्रॉब्लम्स हैं वो नेशनल लेवल तक लेके गए। तो इस तरीके से S.C. Jamir ने Nagaland में तो बहुत काम किया ही है, इसके अलावा वो महाराष्ट्र और गोवा के गवर्नर भी रह चुके हैं। तो उन्होंने Nagaland को काफ़ी हद तक स्टेबलाइज़ किया था, वहाँ की प्रॉब्लम्स को जो है रिजॉल्व करने की कोशिश की थी। और उनके बाद आए नेफ्यू रियो। अगर मैं रियो की बात करूँ तो उन्होंने भी काफ़ी काम Nagaland के अंदर किया है। वो पिछले 16 इयर्स से चीफ मिनिस्टर हैं Nagaland के। उन्होंने भी जो है पीस लाने की कोशिश की, डेवलपमेंट करने की कोशिश की, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट वगैरह कोशिश की है। लेकिन अभी जो उनकी गवर्नमेंट है वो काम कर रही है, बट उनकी गवर्नमेंट के जो अच्छे काम है उसके साथ साथ उसके अंदर कुछ प्रॉब्लम्स भी है जिसे क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है। अगर मैं क्रिटिसिज्म की बात करूँ कि क्या प्रॉब्लम्स है उसकी बात करूँ तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है करप्शन। उनके ऊपर जो है काफ़ी सारे करप्शन के एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं, मिसमैनेजमेंट के एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं, क्योंकि लोगों का मानना है कि जो भी फंड आता है, जो पब्लिक फंड आता है उसे वो मिसयूज़ करते हैं, ट्रांसपेरेंसी नहीं है, जो गवर्नमेंट जॉब्स मिलती हैं या जो कॉन्ट्रैक्ट्स मिलते हैं उसके अंदर फेवरेटिज्म होता है कि वो किसको मिलेंगे। इसके अलावा अगर जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हैं वो काफ़ी डिलेड हैं, जिसकी वजह से जो है इनएफिशिएंसी है, कॉस्ट ओवररन्स हैं।
तो ये देखा गया है कि there is lack of accountability, proper monitoring mechanism नहीं है, जिसकी वजह से जो है ये सब डिलेज हैं। इसके अलावा ई एन पी ओ की जो डिमांड है, जो ईस्टर्न Nagaland की डिमांड है, वो अनरिजॉल्व है। इस समय जो ई एन पी ओ है वो ऑटोनॉमी डिमांड कर रहा है, क्योंकि उनका कहना है कि जो Rio Government है वो उनकी प्रॉब्लम्स को, उनकी डिमांड्स को एड्रेस नहीं कर रहा, जिसकी वजह से पॉलिटिकल टेंशन है, डिससेटिस्फैक्शन है amongst the people of eastern Nagaland, क्योंकि उनका क्लेम है कि काफ़ी डेवलपमेंट डिस्पैरिटी है। दो काफ़ी एफर्ट जो है लिए जा रहे हैं to focus on the development of eastern Nagaland, लेकिन अभी भी सिग्निफिकेंट डिस्पैरिटी है in infrastructure, health care and education as compare to the other regions. और ये जो फीलिंग ऑफ नेग्लेक्ट है, it continues to fuel the dissatisfaction and unrest. फिर इसके बाद जो Nagaland है उसमें काफ़ी सारी इकोनॉमिक चैलेंजेस भी है, क्योंकि जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो बहुत हाई है अमंग द यूथ, जो कि एक परसिस्टेंट इशू है। दो गवर्नमेंट ने काफ़ी इनिशिएटिव्स लिए हैं कि वो एंटरप्रेन्योरशिप को प्रमोट कर सकें, लेकिन जो एम एस एम ईज़ हैं they have not fully address the employment crisis. इसके अलावा स्टेट की जो इकोनॉमी है वो ज़्यादा जो है किस पे डिपेंडेंट है, on agriculture and government job. तो एफर्ट्स की ज़रूरत है टू डाइवर्सिफाई द इकोनॉमी और अट्रैक्ट किया जाए प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को, लेकिन इसके अंदर काफ़ी सारे हर्डल्स हैं including the bureaucratic red tape and lack of infrastructure. इसके अलावा अगर हम पीस और सिक्योरिटी इश्यूज़ की बात करें तो अभी भी जो है काफ़ी सारे सीज़ फायर अग्रीमेंट्स, नेगोशिएशन और इंसर्जेंसी जो है उससे रिलेटेड इश्यूज़ हैं। They continue to pose a challenge, क्योंकि जो इंसर्जेंट ग्रुप्स हैं उनकी डिमांड्स को पूरा करना इतना ईजी नहीं है। इसके अलावा जो है एक्सटॉर्शन की रिपोर्ट्स काफ़ी सामने आती है बाय द इंसर्जेंट ग्रुप्स। इसके अलावा ये देखा गया है कि there is a sense of lawlessness in certain areas, जिसकी वजह से जो पब्लिक का कॉन्फिडेंस है गवर्नमेंट पे वो कम होता जा रहा है। उन्हें लगता है कि जो गवर्नमेंट है वो पीस जो है मेंटेन नहीं कर पा रही, पब्लिक ऑर्डर मेंटेन नहीं कर पा रही, लोगों को प्रोटेक्ट नहीं कर पा रही है। और इंफ्रास्ट्रक्चर डेफिशिएंसी तो है ही, जो रोड कनेक्टिविटी है वो बहुत ही ख़राब है। दो इम्प्रूवमेंट किए जा रहे हैं, काफ़ी एरियाज़ में करने की कोशिश की गई है, particularly in remote and rural regions, लेकिन अभी भी जो Nagaland है वो सफ़र करता है फ्रॉम पुअर रोड कनेक्टिविटी, जिसकी वजह से जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं वो हैम्पर होती हैं, वो अफेक्ट होती हैं और कई बार जो है असेंशियल सर्विसेज भी जो है उनके पास ढंग से नहीं पहुंच पाती। अगर हम असेंशियल सर्विसेज की बात करें जैसे कि हेल्थ केयर और एजुकेशन फैसिलिटीज़, तो वो भी इनएडिक्वेट नहीं है, सही नहीं है। दो काफ़ी बार ये देखा गया है कि हेल्थ केयर को, एजुकेशन को इम्प्रूव किया जाएगा, एफर्ट्स लिए जा रहे हैं, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर इन सेक्टर्स के अंदर भी जो है इनएडिक्वेट है, क्योंकि यहाँ भी इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत है जो कि सही नहीं है, जिसकी वजह से जो है overall quality of life affect होती है, लोग अच्छी लाइफ लीड नहीं कर पा रहे। और ब्यूरोक्रेटिक इनएफिशिएंसी तो है ही, तो जो स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन है उसे कई बार क्रिटिसाइज़ किया जाता है for its inefficiency and slow response to emerging issues. तो ये माना जाता है कि वहाँ पर जो पावर है वो सेंट्रलाइज्ड है with in the state government, जिसकी वजह से जो लोकल बॉडीज़ हैं वो मार्जिनलाइज्ड हैं and there is lack of grass root level participation in decision making processes. इसके अलावा एनवायरमेंटल इश्यूज़ तो हैं ही, डिफॉरेस्टेशन का प्रॉब्लम, सस्टेनेबल डेवलपमेंट का प्रॉब्लम कि डेवलपमेंट भी करना है लेकिन फॉरेस्ट को भी प्रोटेक्ट करना है। अगर हम ट्राइबल टेंशन्स की बात करें तो वो भी हैं। तो बहुत सारे इश्यूज़ हैं जिसे Rio Government को रिजॉल्व करना है, लेकिन इस समय वहाँ के जो लोग हैं वो उनसे उतने खुश नहीं हैं, क्योंकि उनसे एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि वो इन सब चीज़ों पे और काम करें और ध्यान दें। सो इस तरीके से मैंने आपको जो सबसे ज़्यादा समय के लिए Nagaland के लीडर्स रहे हैं, Nagaland के चीफ मिनिस्टर्स रहे हैं, उनके बारे में बात की है। तो Rio Government ने क्या काम किया है क्या नहीं उसके बारे में तो आपको पता है ही। और S.C. Jamir ने क्या काम किया था जब Nagaland को इनिशियल जब वो स्टार्ट हुआ था, एज अ स्टेट बना था, उन्होंने क्या काम किया उसके बारे में मैंने आपको बताया। तो आप मुझे बताइए कि इन दोनों लीडर्स में से कौन सा लीडर अच्छा था, किसने ज़्यादा अच्छा काम किया जो Nagaland के लिए ज़्यादा बेनिफिशियल था। तो इसके बारे में आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और ऐसी और भी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन और एनालिसिस के लिए आप मेरे चैनल को Like, Share and Subscribe करें। Thank you.